तो देखें, next question है, कि construct a triangle ABC in which BC equal to 4.3 cm, angle B equal to 45 degree and C equal to 6 cm, तो question क्या कर रहा, question कर रहा है, कि या आपको एक triangle construct करनी है, जिसमें BC side की length 4.3 cm होना चाहिए, और जो B जो point है, जो vertex है, वहाँ पे 45 degree angle होना चाहिए, और A C का length 6 cm होना चाहिए, चलिए, इसको हम construct करते हैं, तो सबसे पहले paper ले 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 लिया, उसके बाद सबसे पहले rough sketch होगा, then उसके बाद, उसका real diagram, actual diagram होगा, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे, सबसे पहले BC ड्रोग करते हैं, देखिए, माल लेते हैं हमारा, यह BC है, पेन से ही ड्रोग करता है कि visible हो, BC, ठीक है, B और C, ठीक हो गया, यह 4.3 cm, अब C को as यहाँ पे 45, माल लेते हैं, 45 होगा, ठीक है, आपको actual construct करें दिखाएंगे, जी, कि यहाँ आप, हर बढ़ा जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे C होगया, तो A जो होता है, कहीं, इसी point होगा माल लेते हैं, यहाँ पे A है, कोई दिकत नहीं है, यहाँ पे माल लेते हैं, A है, ठीक है, यह हमारा A होगया, तो A C, A C कितना हो इतना है, 4.3, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे 4.3, ड्रो करेंगे, 4.3, 4.3, ठीक है, तो देखिए, 4.3 हो गया, यह हमारा B C हो गया, यह कितना हो गया, 4.3 cm, कोई दिकत यहाँ तक नहीं होगया, ठीक है, तो अब क्या करेंगे, C पे हमें 45 डेरी हंगल चाहिए, तो कैसे ड फिर वह ही मेठेड, हम क्या करेंगे, एक यहाँ पे एक आर्क, आर्क करेंगे, आर्क कर दिया, अब क्या करेंगे, जो यह आर्क जो है, BC को, BC लाइन को जहाँ पे इंडरसेक्ट किया है, मतलब क्या है, उसको अब सेंटर लेके एक आर्क करेंगे, ठीक है, तो एक आर्क कर करके उसका हाप कर दिया जाए करतेगे की नहीं कर देंगे तो वहीं चलते हैं देखिए इसको और बड़ा सा चॉचख्च करते हैं ठीक है तो दीखिए सबसे पहले इसको यहाँ पर हो गया को खिया तो कि इए अच्ट Tôi और प्वास कुण फिर अगेन सेंटर लेकर यहांपकर कर दिये दो पोइंट में कट हुआ कट रूए हमें यहां 그래서 से टेग्री और इस पॉइंट को मिलाएंगे तो यहां तो 120 लेकिन अगर हम इस इस अकूसिक को हाप कर देंगे मतलबक थत्टी हो गया तो 60 plus 30 कितना हो गया 90 लिए चलते हैं कःS justine करते हैं तो same हम यहां पके का करेंगे एक और को पैट करेंगे और यहां यह मिल्या पॉइंट मिल गया यह नांट टीटीलिका तो चलते हैं साधिक स्कुछे टो कर लिते हैं घ्रीक मैं बाटिंगरफ सबस्क्राइब कर लेते हैं क्या दिक्क थे ठीटोच जी जा फिर कोंच टेट हो सत्सक्राइब, अब देखिए यहां पर point cut हुआ है यहां पर cut हुआ है अब क्या करना है हमें जो है इसको bisect करना है ठीक है तो हमें bisect करने के लिए क्या करेंगे तो देखिए अब इस एंगल जो है एंगल को bisect करना है यह total 90 degree है 90 degree को bisect करना है मतलब हाप करना है तो उसके लिए क्या करेंगे हम यहां पर अपने convenience के coding एक radius set करेंगे और यहां पर जोता है एक r cut करेंगे और यहां भी एक center लेके एक r cut करेंगे यह point cut हो गया जब इस point को और इस line को join करेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा 45 मिल जाएगा तो य हो गया 45 हो गया ठीक है 45 हो गया तो यह एंगल जो है यह एंगल जो है कितना हो गया 45 डिग्री हो गया 45 डिग्री हो गया ठीक है तो अब हम क्या करेंगे यह जो हमारा यहां पर यह होगा इस इसी लाइन पर तो इसके लिए हम कितना 6 cm तो यहां से हम क्या करेंगे 6 तो देख 6 कहां पर है इसमें तो दिख तुनी राइजी 6 हाँ यहां पर ठीक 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 हमारा यह मिल गया कौन सा यह पॉइंट मिल गया और यहां मारबी मिलिया तो इसको जॉइन कर देते हैं दोनों को जॉइन जॉइन करेंगे तो हमारा यहां पर ट्रेंगल गल कंस्ट्ररॉक्ट हो गया ठीक है तो ए Fahren 45 डिख्या है और Ave tormenta हो गया इसको मेर म मेरक यตना हुग गया इसको मेर कर पॉर पॉंट यृव गया यह 4.3 डाट मिस यह भी एंगल में बता दो एक्ष्ट्रा के लिए 4.3 एंगलना पॉर्त फॉर्टी पाइप लेकिन आंसी बता दो आ दे रहा हूं ठीक ना इन्टी होगया लेकिन अपको इतना इंगल के शूरत नहीं है आपसे बस इतना ही को यह न तो इसलिए सोचा कि अगर ट्रेंगल कर दो साइड इक्वल होता है तो इसका पॉजिट एंगल भी इक्वल होगा तो यह 45 तो यह दर आपका 90 होगा ही होगा इसका मतलब राइट एंगल ट्रेंगल हो गया होगा ठीक है अब चलते हैं नेक्स्ट कुश्चेन लेते हैं